आप लोग देखते होंगे कि इस तरह के क्वेश्चंस कई बार आपकी सिविल सर्विस की प्रारंभिक परीक्षा में या फिर स्टेट PCS, जिसमें आप देखते होंगे यूपी PCS हो गया, mppsc हो गया, बिहार PCS हो गया, राजस्थान, छत्तीसगढ़, या आप देखते होंगे किसी और स्टेट का एग्जाम होता है या फिर आपके वनडे एग्जाम होते हैं, उनमें डायरेक्ट क्वेश्चंस आ जाते हैं इसी तरह के। मेरा गांव मेरा गौरव योजना ये किसने चलाई है? भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की पहले ही, ठीक है। सबसे पहले तो आपको यही रखना है किसके द्वारा चलाई गई, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की एक पहले मेरा गांव मेरा गौरव के तहत गोवा के कुछ गांवों में कचरा निपटान हेतु ग्राम पंचायतों के मार्गदर्शन में अभियान चलाया गया है। तो कहाँ? गोवा में। आप सभी जानते होंगे गोवा की स्थिति के बारे में अगर बात करूं आप लोगों से तो देखिए ये वैसे हमारी पृथ्वी है, इसमें आप देखेंगे एशिया है और एशिया में आप देखेंगे ये हमारा प्यारा भारत। यहाँ भारत में आप देखेंगे, देखिए आपका श्रीलंका पड़ोसी है और यहाँ बांग्लादेश हो गया, भूटान, म्यांमार, नेपाल, ऊपर चाइना, पाकिस्तान, अफगानिस्तान। अगर अच्छे से हम लोग मैप्स में बात करें तो आप देखेंगे यहाँ देखिए आपको देखने को मिलेगा गोवा, पणजी, ठीक है, इसी की बात कर रहा हूँ। वैसे लोग यहाँ जाते रहते हैं, मुझे लगता है आपको भी जिंदगी में एक बार मौका मिलना चाहिए यहाँ भी जाने का, ठीक है, इसी की बात कर रहा हूँ। इसके बारे में अगर गोवा के बारे में कुछ और पॉइंट अगर बात करूं हम तो आप देखते होंगे कि यहाँ इसकी स्थापना की बात करें तो तीस मई उन्नीस सौ सत्तासी को हमारे भारत में एक तरह से ये सम्मिलित किया गया था, ठीक है। और यहाँ अगर विधानसभा सीटों की बात करें तो आप सभी जानते होंगे कि चालीस सीटें हैं और राज्यसभा सीट एक है और लोकसभा सीट आपकी दो है, ठीक है, ये याद रखिए। और आपको ये भी मालूम होगा कि क्षेत्रफल के अनुसार भारत का सबसे छोटा और जनसंख्या में देखेंगे आप लोग तो चौथा सबसे छोटा राज्य है, ठीक है, याद रखिए। आई सी ए आर कृषि अनुसंधान और शिक्षा विभाग, कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय भारत सरकार के तहत एक स्वायत्त संगठन है जो कृषि अनुसंधान और शिक्षा विभाग है। और याद रखिए, मैं पहले भी बोल चुका हूं कि अगर ग्राम पंचायतें या आप सभी लोग जागरूक हो जाते हैं तो कोई भी समस्या हो उसमें या किसी भी सभी समस्या का समाधान करने की बात हो तो नब्बे से पंचानवे परसेंट उस समस्या को खत्म किया जा सकता है। अब आप लोग कहेंगे स्वच्छ भारत अभियान आप लोगों ने देखा है, मैं प्रधानमंत्री या मोदी सरकार को दस परसेंट भी योगदान देने के लिए तैयार नहीं हूं उसका। आप लोगों की एक तरह से मेहनत का नतीजा रही कि रहा है कि इस तरह की स्वच्छता भारत में कामयाबी हमें मिली हुई है। अगर आप लोग शामिल ना होते तो कोई भी योजना हो, कोई भी एक तरह से परियोजना चल रही हो, कुछ भी काम कर रहा हो, कोई भी प्रोग्राम हो, वो सफल नहीं हो सकता है।
आपने सुना होगा प्रधानमंत्री साहब हमारे कहते हैं कि एक सौ इक्कीस करोड़ जनसंख्या जब एक कदम चलती है तो एक सौ इक्कीस करोड़ जन कदम हम लोग आगे बढ़ जाता है भारत। आजकल वो एक सौ तीस इकतीस कहने लगे तो ये अलग बात है, लेकिन आप समझ सकते हैं कि कितनी सब एकता में कितनी ताकत होती है। इसके बारे में अगर हम लोग प्रमुख बिंदुओं की बात करें तो mera gaanv mera gaurav yojana के संबंध में इस योजना की शुरुआत दो हज़ार पंद्रह में की गई थी। इस योजना के तहत वैज्ञानिकों को उनकी सुविधा के अनुसार गांव का चयन करने और चयनित गांव के संपर्क में रहने तथा किसानों को निजी यात्राओं या फिर टेलीफोन टेलीफोन के माध्यम से तकनीकी एवं कृषि संबंधित अन्य पहल पहलुओं की जानकारी प्रदान की करने की परिकल्पना की गई है। वैज्ञानिक कृषि विज्ञान केंद्रों और कृषि प्रौद्योगिकी प्रबंधन एजेंसी की सहायता से का, कार्य कर सकते हैं। इसके उद्देश्य की अगर हम बात करें, आप सभी जानते होंगे कोई काम करते हैं आप लोग तो कोई उसका उद्देश्य तो होता है। आप सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं तो उसका उद्देश्य तो होगा, या फिर आप लोग बिना उद्देश्य के चल पड़ते हैं। इसका उद्देश्य किसानों के साथ वैज्ञानिकों के सीधे इंटरफेस को बढ़ावा देने के लिए लैब टू लैंड प्रक्रिया का को तेज करना है। या पूछ लेगा आपसे कि डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाएगा कि मेरा गांव मेरा योजना मेरा गौरव जो योजना है इसका उद्देश्य क्या है आखिर, तो इसके बारे में भी आपको याद रखना है। कृषि प्रौद्योगिकी प्रबंधन एजेंसी के बारे में अगर हम बात करें, ए टी एम ए जिसे आप लोग कहते हैं, यह एक पंजीकृत संस्था है जो जिला स्तर पर प्रौद्योगिकी के प्रसार के लिए उत्तरदायी है। यह अनुसंधान, विस्तार और विपणन को एकीकृत करने के लिए एक केंद्र बिंदु भी है। इसकी शुरुआत वर्ष दो हज़ार पाँच छह के दौरान की गई थी। और फंडिंग की बात करें तो इसमें केंद्र सरकार द्वारा नब्बे प्रतिशत और राज्य सरकार द्वारा दस प्रतिशत का योगदान होता है। एक तरह से आप समझिए कि सौ रुपया सौ रुपये है तो नब्बे सरकार केंद्र सरकार देगी और दस परसेंट यानी कि दस रुपये उसमें राज्य सरकार का योगदान रहेगा। इसके भी अगर उद्देश्य की हम लोग बात करें तो सार्वजनिक निजी विस्तार सेवा प्रदाताओं से जुड़े जुड़े बहु एजेंसी विस्तार रणनीतियों को प्रोत्साहन करना और कम कमोडिटी इंटरेस्ट ग्रुप्स के रूप में किसानों की पहचान की जरूरतों और आवश्यकताओं के अनुरूप विस्तार के लिए समूह दृष्टिकोण को अपनाना और उन्हें किसान निर्माता संगठन के रूप में समेकित करना है। योजना निष्पादन और कार्यान्वयन में किसान के केंद्रित कार्यक्रमों के अभिसरण की सुविधा प्रदान करना है। कृषि कार्य में संलग्न महिलाओं को समूह में संगठित करना और उन्हें प्रशिक्षण प्रदान कर लैंगिक चिंताओं को संबोधित करना है। लाभार्थियों की अगर हम बात करें तो व्यक्तिगत, सामूहिक महिला किसान या फिर किसान महिला समूह इसके लाभार्थी होते हैं। ठीक है, याद रखिए। तो इसके बारे में आप लोग याद रखिए जरूर, mera gaanv mera gaurav yojana. और याद रखिए, मैं हमेशा बोल रहा हूं आप लोगों से, वैसे हमारे देश के सरपंच जो भी हमारे देश में पंचायतें होती हैं, स्थानीय प्रशासन जिसे आप लोग कह देते हैं, अगर ये अपना कर्तव्य निभाने लगे तो आप समझिए कि बहुत कुछ किया जा सकता है और हम लोग बहुत आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन अधिकतर मामले में आप देखते हैं कि सरपंच साहब अपना विकास कर लें तब तो, सचिव साहब अपना विकास कर लें तब तो आगे बढ़े। वो अटल बिहारी वाजपेयी और राजीव गांधी का वक्तव्य मुझे याद आता है एक तरह से कि मैं ऊपर से एक रुपये भेजता हूँ और नीचे बारह पैसे पहुंचते हैं। उसका एक बात और आप समझ सकते हैं कि वो बारह पैसे जो पहुंचते हैं उसमें से दस पर दस पैसे ये लोग डकार जाते हैं, उसके बाद दो परसेंट में जनता का कल्याण होता है। आप समझ सकते हैं कि क्या हाल है। खैर छोड़िए, आप लोग मुझे लगता है कि जागरूक हो चुके हैं, आप लोगों के पास आर टी आई अधिनियम आ चुका है। मैं तो कहता हूं कि अगर आपके यहाँ कुछ भी काम हो रहा है, एक पैसे का भी काम हो रहा है, तो उसके प्रति आर टी आई डालिए ना। आप देखिए किस तरह से सरपंच आपके पीछे भागता है, सचिव आपके पीछे भागता है। मैंने कुछ दिन पहले आपने देखा है कि विस्तार से बात किया हुआ था इस पर आर टी आई पर, और आपने देखा है फॉर्म भरने के लिए भी मैंने बताया था किस तरह से फॉर्म भर सकते हैं, किस तरह से अपना सूचना मांग सकते हैं। कई लोगों के कमेंट आए हुए थे, कई लोगों ने कहा कि जिस सरपंच या किसी व्यक्ति के पीछे हम भागते थे, किसी अधिकारी के पास और पीछे, आज वो मेरे पीछे भाग रहा है, वो पैसे लेने के लिए बोल रहा है कि आप पैसे ले लीजिए, आप आर टी आई मत डालिए। तो आप लोग इसे आजमाया करिएगा और मजा देखा करिएगा, ठीक है।